जिला में पंचायत घर को बेचने के मामले में जिला परिषद उपाध्यक्ष नरेश कुमार दर्जी ने मीडिया के सामने आकर अपना पक्ष रखा है। नरेश कुमार दर्जी ने इसे राजनीतिक साजिश करार दिया है। स्थानीय विधायक पर आरोप लगाते हुए उन्होंने कहा कि वे आगामी विधानसभा चुनावों के दृष्टिगत सक्रिय हैं, ऐसे में उन्हें टारगेट किया जा रहा है। उन्होंने दावा करते हुए कहा कि वे पीछे हटने वाले नहीं हैं, चाहे उन्हें जेल के अंदर भी क्यों न डाल दिया जाए, तभी भी वे वहाँ से ही चुनाव लड़ेंगे। उपाध्यक्ष ने यह तर्क दिया कि प्रदेश में इस तरह की खरीद फरोख्त और सबलेटिंग हो रही है, लेकिन उन्हें ही टारगेट किया जा रहा है। यहाँ तक कि जिला परिषद उपाध्यक्ष मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर का नाम लेने से भी नहीं चुके। दर्जी ने कहा कि मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर के स्थानीय जिला मंडी में भी इस तरह से दुकानें बेची जा रही हैं। उन्हें कब्जे को बेचा है, न कि सरकारी कागजों में किसी तरह की खरीद फरोख्त की है। पंचायत घर को बेचने के आरोपों पर नरेश कुमार दर्जी ने कहा कि जब वहाँ पंचायत प्रधान थे, उसमें उन्होंने सराय में पंचायत चलाई हुई थी। इसके बाद नई पंचायत घर बनाया गया था और उस सराय का जिसका कब्जा था, उससे उन्होंने 2003 में उनके बेटे ने खरीद लिया था। यहाँ पर चार मरले भूमि को तीन लाख में खरीदा गया था, जो बाद में उन्होंने बेच दी थी। उन्होंने बताया कि उक्त जमीन देह आबादी की है। उन्होंने बताया कि उन्होंने इस खरीद फरोख्त से कुछ भी गलत नहीं किया है। उन्होंने कहा कि शासन पंचायत का अपना भवन है जो कि दो मंजिला है। जिस पंचायत घर को बेचने की बात कही जा रही है वो साल 1988 में एक सराय थी। बाद में उस समय बाद इसमें पंचायत घर भी चलाया गया, लेकिन यहाँ सराय किसी और के कब्जे में थी। ना तो यहाँ पर पंचायत घर को बेचा गया है और ना ही वर्तमान समय में यहाँ पर कोई पंचायत घर है। इस मामले में पुलिस की एफआईआर में जो धाराएँ लगाई गई हैं वो सही नहीं है। मामले में उन्होंने कुछ भी गैरकानूनी अथवा गलत नहीं किया है। यदि उनके खिलाफ गलत कार्रवाई की गई तो वे कोर्ट में भी इस मसले को लेके जाएँगे।
यहाँ पे स्थानीय नेता हैं, उन्होंने हमारे ऊपर प्रेशर डाला हुआ है और प्रेशर इसलिए डाला हुआ है कि हम आने वाले एमएलए के इलेक्शन के दावेदार हैं और ये चाहते हैं कि ये बंदा इलेक्शन ना लड़े और इसको कहीं ना कहीं से डिफाल्टर करें। और जहाँ का ये खरीद फरोख्त का इन्होंने आरोप लगाया हुआ है, ये खरीद फरोख्त जो है ये एक आबादी टीका है भाई, ना कि कोई किसी प्रकार का, जैसे आप बोल रहे हैं कि ये उन्होंने आरोप लगाया कि पंचायत घर भेज दिया, ऐसा कुछ नहीं है, वहाँ कोई पंचायत घर नहीं है। हमारा जो पंचायत शासन पंचायत का प्रॉपर घर है वो 448 और चार सौ उनाठ में जो है वो प्रॉपर पड़ा हुआ है और उसमें दो बिल्डिंगें बनी हुई हैं, ठीक है। और जो ये जो जिस जहाँ पे जो बोल रहे हैं पंचायत घर बना, वो पहले की एक बड़े पुराने टाइम में अठासी उनाने में सराय थी, ठीक है। और सराय वो कच्ची सराय थी, सियालपोस्ट थी, और उसके साथ एक पीपल का पेड़ था, वो ट्याला लगा हुआ था। जब उसके बाद जो है, फिर उसके बाद वो जहाँ पे जो हमारे पास पंचायत घर था पुराना, वो चुड़ रहा था तो उसके लिए बैठने के लिए जगह नहीं था तो कुछ जो वहाँ के पहले जो प्रधान थे, वो बैठने के लिए कुछ समय के लिए ऊपर चले गए उस सराय में। और जहाँ पे जब उस सराय पे रहे तो जब मैं 2000 से प्रधान बना तो मैं भी वहाँ पे बैठा तो कुछ दिन। परंतु वो ऊपर गिरने वाला था। फिर मैंने तुरंत पैसा सैंक्शन कराया और लग सा पंचायत घर बनाया। और कुछ दिनों के बाद वहाँ पे जहाँ पे हम बैठ रहे, पंचायत घर में बैठ रहे तो एक कमरे में रिखी राम जी बैठते थे। उनका कब्जा था। और उसको मैंने पूछा भी भाई क्या बात है? बोले उसने बोले, मेरा कब्जा भाई पहले से, मैं यहीं काम करता हूँ और मैं ये मेरा ये है, ये तो फ़िलहाल बैठ रहे हैं लोग। और कुछ दिनों के बाद वो गिर गया और उस बंदे ने बनाया। उस बनाने के बाद उसने दो, वहाँ पे दो कमरे बनाए और साथ में एक बनाया। फिर उसके बाद उसने जो है, उसने बात बात की, लोगों से बात कर रहा था कि मैंने इसको बेचना भाई। फिर मैंने बोले भी आपने उसको बेचना है। फिर किसी से उस ढंग से मेरे लड़के से बात की उसने। फिर उसने मेरे लड़के को दे दिया। लड़के ने मेरे से बात की, भाई डैडी ऐसी बात है, मैंने देख ले होता है। तो मैं उसमें खुद एविडेंस हूँ, उससे लिया मैंने। और उसमें एविडेंस गवाह है हमारे साथ कि खरीदा है। फिर उसके बाद वो हमने खरीदा, उसके बाद हमने फिर आगे 2013 में खरीदा 2013 में हमने पाँच लाख का बेच दिए, तीन का खरीदा, पाँच का बेच दी। वो जब हमने बेचा 2005 से वो आबादी टीका है, हमने खरीदा 2013 में। जब आबादी टीका था तब खरीदा है, पंचायत घर नहीं था, ना है ना होगा। वो पर्सनल प्रॉपर्टी किसी की नहीं है। अगर किसी को कोई दिक्कत है, जो हमारे ऊपर रोप लगा रहे हैं, पब्लिक प्रॉपर्टी नहीं है, वो आबादी टीका है। अगर किसी को कोई ऐसी समस्या हो तो वो कोर्ट में जाए, परंतु राजनीतिक दबाव से उसको जो है एफआईआर का रूप दिया गया। और ये सरकार को सही ढंग से, जो प्रशासन है उसको सही ढंग से इसकी इन्वेस्टिगेशन करनी पड़ेगी, नहीं तो उनके ऊपर ही भारी पड़ेगा। वो लालकीर में कोई फैसला करने का किसी को अधिकार नहीं है। एसडीएम भी फैसला फैसला दिया ही नहीं है, उसने पेंडिंग दिया है। अगर किसी ने उसने अंदर खाते में हमें बुलाया नहीं है, अंदर खाते में किसी ने ऐसा किया होगा तो उसको भी साथ में लपेटा जाएगा, वो कोई होगा, उसमें किसी से कोई भाईबंदी नहीं है। और जो ये करना चाहते हैं करें खुले दिल से, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। अगर इसके बीच मुझे अंदर जाना पड़ेगा, मैं डरने वाला बात है आदमी नहीं हूं, मैंने कोई गलत काम नहीं किया है। ये कोर्ट का मैटर है, इसको कोर्ट डिसाइड करता है कि किसको देना है और किसको नहीं देना है। और ऐसा मैंने कोई भी सरकारी दस्तावेज जो जो मेरे पर धाराएं लगाई हुई है, ऐसा कोई छेड़खानी नहीं की मैंने। ये हमारा पर्सनल एग्रीमेंट है, उसको चाहे हम माने ना चाहे ना माने।
अगर सरकार चाहती है तो कर सकती है अपना काबिज, परंतु हमारे तक पहुँची बात, हमें नहीं पूछा, हमें नहीं गिन सुना। अगर ऐसे ही एफ आई आर होती रही तो ये अंधेर नगरी चौपट राजा, तो जो मर्जी है, जेड़ा मर्जी है उसको रगड़ दो भाई।
बात कही है कि चाहे मुझे अंदर डाल दें, जेल में डाल दें, मैं चुनाव लड़ूँगा, उसको कहना चाह रहे हैं आप?
ऐसा है कि मुझे अगर ये इस केस में कोई भी आरोप लगा दें, मैं वो मुझे अंदर भी डाल दें, मैं अंदर से भी केस इलेक्शन लड़ूँगा। मैं पब्लिक हित के लिए लड़ूँगा। अगर पब्लिक आएगी चाहेगी तो मुझे अंदर से भी जिताएगी, परंतु ये अंदर जाने वाला केस ही नहीं है। ये तो जो बंदे ने जिन्होंने एफ I R दी है वो उसको भुगतने के लिए तैयार रहे भाई, क्योंकि मैं उनके ऊपर कार्रवाई करने जा रहा हूं और मैंने करनी है, इसमें कोई दो राय नहीं है भाई। कब्जों में नहीं बिकती है, कब्जा बिकता है, कब्जा बिकता है, बहुत बिके हुए हैं पूरे हिमाचल में, करोड़ों हैं। शिमला में प्रॉपर दुकानें बिक रही हैं, मंडी में प्रॉपर दुकानें बिक रही हैं, वहां पे स्थानीय हमारे मुख्यमंत्री का एरिया है, ऐसा कोई नहीं है। कब्जा बिकता है भाइयों। और कोई सरकारी हमें तो दोषी तब बनाया जाएगा, हमने कोई रजिस्ट्री करवा दी हेरा फेरी से। अगर बंदा वो 118 में तब आता मेरे ऊपर मैटर की, वो बंदा वहां पे मालिक बन जाए कागजों में, वो तो एक ऊपर ऊपर के ही हवा है, हमारे एग्रीमेंट में है ना वो, वैसे तो कुछ नहीं है और ना ही उसका मालिक है। वो हमारी जगह है, वो हमें मिलेगी और हमें चाहिए।